यूपी में अभी बहुत खेल बाकी है, ये दावा अखिलेश यादव के एक सहयोगी का है। आखिर चल क्या रहा है, आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और Samajwadi Party गठबंधन के साथ कुछ अन्य दलों के आने की संभावना है। काफी दिनों से बीएसपी चीफ मायावती के गठबंधन में आने की अटकलें चल रही हैं। इस बीच सपा के सहयोगी और महान दल प्रमुख केशव देव मौर्य ने चौंकाने वाला दावा कर अटकलों को हवा दे दी है। केशव देव मौर्य ने सोशल मीडिया के जरिए प्रतिक्रिया देते हुए लिखा, उत्तर प्रदेश में अभी बहुत खेल बाकी है। बहन कुमारी मायावती जी को निराश, हताश और खामोश समझने वालों को जल्द बड़ा झटका लगेगा। वहां तूफान आने से पहले जैसी पूरी प्रकृति एकदम शांत हो जाती है, उसी प्रकार उत्तर प्रदेश में ये राजनीतिक खामोशी है। बसपा के राजनीतिक तूफान आने के पहले की खामोशी है। वहीं शनिवार को बीएसपी चीफ मायावती ने कहा था, बीएसपी देश में लोकसभा का आम चुनाव अकेले अपने बलबूते पर पूरी तैयारी और दमदारी के साथ लड़ रही है। ऐसे में चुनावी गठबंधन या तीसरा मोर्चा आदि बनाने की अफवाह फैलाना ये घोर फेक और गलत न्यूज है। मीडिया ऐसी शरारतपूर्ण खबरें देकर अपनी विश्वसनीयता ना खोए और लोग भी सावधान रहे। मायावती ने किया खंडन, क्या कहा आपको बताते हैं। बीएसपी चीफ ने कहा, खासकर यूपी में बीएसपी की काफी मजबूती के साथ अकेले चुनाव लड़ने के कारण विरोधी लोग काफी बेचैन लगते हैं, इसलिए आए दिन किस्म किस्म के अफवाहें फैलाकर लोगों को गुमराह करने का प्रयास करते रहते हैं। किंतु बहुजन समाज पार्टी के हित में बीएसपी का अकेले चुनाव लड़ने का फैसला अटल है।